Friends, amita.shankar kitchen में आपका स्वागत है। मैं अमिता आज आपके लेके आई हूँ sabudane ki barfi. आज मेरा व्रत है तो आज मैं व्रत में बना रही हूँ sabudane ki barfi, जो कि हम अक्सर व्रत करते हैं तो हमें खाने के लिए ज़रूरत पड़ती है। तो आज हम बनाएंगे sabudane ki barfi. ये देखिए काफ़ी टेस्टी भी है और काफ़ी अच्छे आसान तरीके से ये बन भी जाती है और काफ़ी स्पॉन्जी भी है। तो चलिए बनाने के लिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे ले रही हूँ मैं एक लीटर मैं यहाँ पे फुल क्रीम दूध ली हूँ और दो कप के करीब मैं साबूदाना ली हूँ और थ्री फोर्थ कप के करीब यहाँ पे मैं चीनी ली हूँ। चीनी आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम दूध निकाल लेते हैं। तो ये एक लीटर दूध को मैं सबसे पहले गैस पे रख लेती हूँ, तब तक इस पर गर्म होके ये दूध जल के आधी हो जाएगी। तो सबसे पहले दूध को रख लीजिए गर्म होने के लिए। तो चलिए गैस पे रख लेते हैं। तो गैस ऑन कर लेती हूँ। तो गैस पे सबसे पहले हम दूध को रख लेंगे ताकि ये जल के दूध आधा होनी है। तो आधी होने के लिए इसे मैं रख देती हूँ। अब हम साबूदाने को साफ़ कर लेते हैं। तो साबूदाने को ना धोना है ना कुछ करना है। तो साबूदाने में बहुत सारे पाउडर होते हैं, तो हम इसे पहले साफ़ कर लेंगे किसी टॉवल से, किचन के टॉवल से या कोई साफ़ कपड़े से। तो इसे साफ़ कर लीजिए इस तरह से। अब हम इसे साफ़ करने के बाद इसे भून लेंगे। तो चलिए गैस पे इसे एक कढ़ाई रख लेते हैं सबसे पहले। तो इसमें कढ़ाई गर्म होने के बाद इसे मीडियम लो फ्लेम में हम इसे धीरे धीरे भूनेंगे। तो भूने में काफ़ी टाइम लग जाएगी, थोड़ी सी पाँच दस मिनट लगेगी, क्योंकि इसे लो फ्लेम में हम लो मी लो टू मीडियम फ्लेम में हम इसे भूनेंगे। तो इस तरह से भूनिए। जब ये भूनेंगे तो थोड़ी सी हम इसे चेक कर लेते हैं। तो जब क्रिस्पी बना जाएगा इसमें तब हम इसे तब तक भूनेंगे। तो चलिए एक दाना को हम इसे क्रश करके देखते हैं। तो एक दाना को सबसे पहले क्रश करके देख लेते हैं। अगर ये अच्छे से क्रश हो रहा है तो समझिए कि ये तैयार है। तो इस तरह से चेक कर लीजिए। तो इस तरह से चेक करने के बाद अब हम इसे निकाल लेते हैं दूसरे बर्तन में ताकि ये थोड़ी ठंडी हो जाए। तो इसे निकाल के अच्छी तरह से पंखे के नीचे ठंडे कर दें। अगर आपके पास टाइम है तो आप रेस्ट के लिए छोड़ सकते हैं। अब हम इसे पीस लेंगे मिक्सी जार में। तो ये मीडियम वाले मिक्सी जार में मैं पीस रही हूँ। तो इस तरह से इसमें मिक्सी में सारे को हम पीस लेंगे। तो इस तरह से इसे वन टू थ्री करके हम पीसेंगे बारीक पाउडर। अब हम इसे छन्नी में छान लेंगे ताकि मोटे वाले कण निकल जाएंगे और बारीक वाले छट जाएगा, तो एक जैसे हो जाएंगे। तो इसे छान लीजिए। जो छन के बचा हुआ है इसे हम दूसरी बार जब पीसेंगे तो उसमें हम डाल के पीस लेंगे। तो इस तरह से आप इसे पाउडर को अलग कर लीजिए, दरदरा मोटे वाले को अलग कर लीजिए। तो ये तैयार हो गई है। तो अब हम चलते हैं इस नेक्स्ट स्टेप की ओर। तो ये छन्नी से अलग करने के बाद अब हम कढ़ाई फिर से गर्म करते हैं। तो कढ़ाई गर्म कर लेती हूँ। फिर इसमें कढ़ाई गर्म करने के बाद हम इसमें घी दो चम्मच डालें। घी अपने हिसाब से थोड़ी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इस तरह देखिए दो चम्मच मैं डाल रही हूँ, मैं ज़्यादा घी का यूज़ नहीं कर रही हूँ, आप चाहे तो ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो ये दो चम्मच घी डाल रही हूँ मैं।
जो नॉर्मल चम्मच घर की होती है, ये देखिए कितना फाइन पाउडर तैयार किया है हमने साबूदाने की। तो इसमें किस भी नहीं करना, ना भिगोना है, ना कुछ करना है, बस फटाफट हम इसे पीस लेंगे आसान तरीके से। ऐसे हल्के मीडियम फ्लेम में फिर हम धीरे धीरे भुनेंगे ताकि इसमें घी का फ्लेवर थोड़ी सी आ जाए और अच्छे तरह टेस्ट भी लगे, क्योंकि आधी तो भुन चुकी है पहले से और फिर थोड़ी सी और भून लेंगे इसे। तो इससे भून लेने के बाद जब तक हमारा दूध भी गर्म हो रहा है, उबल उबल के आधी हो जानी है दूध को, तो इस तरह से थोड़ी देर से लो मीडियम फ्लेम में फिर हम भून लेंगे। तो उसके बाद जो दूध हमारी आधी हो चुकी है देखिए जल के, अब हम इसमें दूध ऐड कर देंगे। अगर आपको दूध टाइम नहीं है तो आप थोड़ी सी मलाई आपके पास है तो एक कप दूध में मलाई डाल के आसान तरीके से फटाफट बना सकते हैं। अगर मलाई आपके पास, अगर मलाई नहीं है तो दूध को गाढ़ा करके आप इसमें डाल लीजिए। तो इस तरह से देखिए काफ़ी तेज़ गर्म है साबूदाना, तो उबाल काफ़ी आ रही है। तो इस तरह से डाल के हम इसे मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। तो ये मैं गैस की फ्लेम को लो में रखी हुई हूँ, फिर भी ये दूध भी गर्म है और साबूदाना भी गर्म है, इसकी वजह से ये इतने बबल्स आ रहे हैं। तो थोड़ा आसान तरीके से, आसानी से करें ताकि छींटे ना पड़े। तो इस तरह से मिक्स कर लेंगे हम इसे ताकि कोई लम्स ना हो इसमें। अब हम इसमें इसी स्टेज पे चीनी डाल देंगे। तो चीनी डाल दीजिए। अगर आप इलायची खाते हैं व्रत में तो इलायची भी डाल सकते हैं, हरी इलायची क्रश करके डाल सकते हैं। अब इसे गाढ़ी होने तक हम इसे पकाएंगे तक तक कि जब तक ये डो के फॉर्म में तैयार ना हो जाए। तो इस तरह से देखिए ये बनाते हुए मिक्स गाढ़ा करें। तो ये मैं एकादशी के व्रत की हूँ तो उसके लिए मैं ये बना रही हूँ। तो आप कोई भी व्रत में बना के ये खा सकते हैं। तो इस तरह से देखिए बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये वाले रेसिपी sabudane ki barfi. तो इसमें मैं नमक का यूज़ नहीं कर रही हूँ। अगर नमक नहीं खाते हैं तो आप ये बना सकते हैं। तो ये देखिए मैं थोड़ी सी घी डाल रही हूँ अब इस स्टेज पे। यहाँ पे घी डालने से क्या होगा कि अगर ये तले से कढ़ाई को छोड़ने लगेगी, अगर आप नॉन स्टिक के कढ़ाई में बना रहे हैं तो बहुत ही आसानी से निकल जाएगी। मेरा ये फोचू रखा है, नॉन स्टिक नहीं है इसलिए थोड़ी सी चिपक रही है। तो थोड़ा सा घी डालने के बाद क्या होगा, ये तले को छोड़ने लगेगी और हम इसे अब सेट कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए मैं यहाँ पर एक टपरवेयर का डब्बा ले रही हूँ, आपके पास कोई भी कंटेनर है उसमें आप इसे सेट कर सकते हैं। तो अब मैं इसमें घी लगा ली हूँ, डब्बे में ग्रीस कर ली हूँ ताकि आसानी से निकल सके। तो इस तरह से हम जितने आ रहा है मैं इसमें डाल रही हूँ। तो इस तरह से डाल लेने के बाद जो बचा वो मैंने खा लिए। तो इसलिए व्रत थी तो मैं यही खाना था, इसलिए एक डब्बे मैंने सेट कर लिए वीडियो बनाने के लिए। अब बाकी जो बची वो हमने मैं खा ली।
खाना के साथ। तो इस तरह से देखिए ये डब्बा में सेट कर लीजिए, अच्छे से इसे हम सेट कर लेंगे पहले। ये काफ़ी चिपचिपी होती है साबूदाना, आपको भी पता है साबूदाने के। तो इस तरह से हम इसे डब्बे में सेट करेंगे और इसे ठंडे होने के लिए रख देंगे। अगर आपको जल्दी है, खाने हैं व्रत में, तो आप फ्रिज में रख के इसे आसान तरीके से जल्दी ठंडा कर लीजिए और इसके पीसेस कटिंग कर सकते हैं। इस तरह से डब्बे में पहले सेट कर लेते हैं हम। ये तेरी थोड़ी सी सेट करने में टाइम लग रही है क्योंकि साबूदाना थोड़ी सी चिपकती है, तो इसलिए सेट कर ली हम। अभी मैं इसे फ्रिज में रख रही हूँ एक घंटे के लिए। एक घंटे में ये फ्रिज में सेट हो गई। एक घंटे बाद मैं चेक कर रही हूँ, ये सेट हो चुकी है, काफ़ी ठंडी भी हो चुकी है। तो अब इसे हम साइड से कट कर लेंगे। देखिए ड्राई हो चुकी है, तो साइड से कट कर लीजिए इसे इस चाकू से। बहुत ही इजी तरीके से ये निकल जाती है क्योंकि साबूदाने चिपकती नहीं है कहीं भी। तो इसे साइड से कटिंग कर लेंगे हम और अब एक प्लेट इसमें पलट के हम इसे निकाल लेंगे। तो इस तरह से देखिए एक प्लेट पलटी है और इस तरह से हम बहुत आसान तरीके से इसे टैप करेंगे और ये निकल जाएगा। ये देखिए काफ़ी सुंदर बना है हमारा ये barfi, sabudane ki barfi. अब हम इसे कटिंग कर लेते हैं। शेप अपने हिसाब से बड़े छोटे चौकोट जो साइज़ आपको पसंद है उससे आप कटिंग कर लीजिए। तो इस तरह से देखिए हम कटिंग भी कर लेंगे इसके। तो मेरी sabudane ki barfi की रेसिपी कैसी लग रही है, अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो आप हमें सब्सक्राइब कर लीजिए और फेसबुक से देख रहे हैं तो आप हमें फॉलो कर लीजिए। और अच्छी लग रही है मेरी रेसिपी तो लाइक शेयर भी ज़रूर करें और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि कहाँ से देख रहे हैं, कौन सी सिटी से देख रहे हैं। तो अक्सर हम व्रत करते हैं तो हम कुछ न कुछ नया खाने की कोशिश करते हैं। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ sabudane ki barfi, क्योंकि एक ही स्टेप खाने से मुँह का टेस्ट ख़त्म हो जाता है। तो हर व्रत में हम अलग-अलग टेस्ट के सामान बनाएंगे तो हमें व्रत में बहुत ही आसानी होगी। तो इस तरह से देखिए मैं barfi एक निकाल के दिखा रही हूँ, काफ़ी सुंदर शेप आई हुई है, चौखट शेप मैंने काटी है इसे। इस तरह से सारे शेप को आप अलग कर लीजिए और बहुत ही टेस्टी भी लगती है क्योंकि पूरी दूध से बनी हुई है और काफ़ी थिकनेस भी आएगी। व्रत में आप खाएंगे तो ऐसे भी आप खा सकते हैं इसे। देखिए अब इसे हम थोड़ी सी पिस्ता बादाम से ऊपर गार्निश कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर थोड़ी सी पिस्ता बादाम को चॉप कर ली हूँ और इस तरह से ऊपर से गार्निश कर रही हूँ। तो इस तरह से आप प्लेन भी खा सकते हैं। मैं यहाँ पर थोड़ी सी गार्निश कर ली हूँ। कुछ सी चीज़ से भी आप गार्निश कर सकते हैं, बाद बादाम से भी कर सकते हैं, किशमिश से कर सकते हैं, जिससे आपको पसंद है उससे आप करिए। इस तरह से बना के आप ज़रूर वैसे ऑफ टाइम में भी बिना व्रत के भी आप इसे बना सकते हैं और खा सकते हैं। तो इस तरह से बनाइए और खाइए। Thank you watching my video. Bye bye, take care. तो मिलती हूँ मैं नई रेसिपी के साथ। See you.